गौरव पुराणिक इनका सवाल है कि Dr. Raymond Moody, Deepak Chopra, ऐसे कई लोग Life after death की बात करते हैं, तो इसमें कितनी सच्चाई है कि हमारे मृत्यु के साथ में सब खत्म हो जाता है? आपने सवाल तो बहुत अच्छा पूछा है। केवल ये दो लोग क्यों, दुनिया के सारे के सारे धर्म Life after death की बात करते हैं। यानी बुद्ध धर्म के बारे में ये कहा जा सकता है कि बुद्ध धर्म Life after death की बात नहीं करता है, लेकिन बुद्ध धर्म में इतनी अलग-अलग शाखाएँ, इतनी अलग-अलग विचारधाराएँ हैं कि वहाँ तो पुनर्जन्म की बात होती है। दूर बात की क्या है, दलाई लामा क्या चीज़ है? तिबेट में दलाई लामा धर्मगुरु, ये पुनर्जन्म होता है, उसके कुछ लक्षण बताए गए हैं, उसमें से दलाई लामा चुना जाता है, यानी प्रमुख चुना जाता है। तो इसलिए ये पुनर्जन्म की बात, Life after death की बात सभी धर्मों ने की है। तो ये दीपक चोपड़ा हो चाहे मूडी हो, ये नई बात क्या कर रहे हैं, पुरानी ही बात हमको बता रहे हैं। ये सभी धर्म पूरे दुनिया में फैल गए हैं। स्वर्ग नरक की कल्पना, कयामत का दिन, डूम्सडे आएगा, उस दिन आपका हिसाब किया जाएगा, फिर आपको स्वर्ग में भेजा जाएगा, फिर आपको नरक में भेजा जाएगा। और सभी धर्मों, धर्मों में स्वर्ग में जगह खरीदने के बड़े धंधे शुरू हुए। ना इसके लिए क्रिश्चियनिटी अपवाद है, ना इसके लिए बाकी धर्म अपवाद है। स्वर्ग में आपकी जगह रिजर्व करने के लिए बड़े-बड़े धंधे निर्माण हुए। बाबा लोग, मौलवी लोग, जन्नत तो मुस्लिम लोग भी जाते हैं, स्वर्ग में सभी लोग जाते हैं, ऐसी मान्यता है। और हमारे यहाँ के शास्त्री लोग, पंडित, पुजारी, बाबा आपका मोक्ष भी खरीद लेते हैं आपके लिए। वो बड़े एजेंट होते हैं भगवान से, डायरेक्ट उनके करंट होते हैं, एकदम रिजर्व कर देते हैं हमारे लिए जगह। तो Life after death ये बहुत बड़ा धंधा है। फिर से मैं रिपीट कर रहा हूं, Life after death ये बहुत बड़ा धंधा है। इस जीवन में कुछ लोगों को बहुत आसानी से जीने के लिए ये धंधा बहुत जरूरी है। उनको इसमें से पैसा भी मिलता है, बहुत कुछ मिलता है और ये चलता है। तो दीपक चोपड़ा क्या और ये आपके मूडी क्या, ये भी धंधे वाले लोग हैं। मैं बहुत जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं, मैं केवल आरोप नहीं कर रहा हूं।
आज के जमाने में जिसको ये समझता नहीं कि मृत्यु यानी यहीं पर जीवन खत्म होता है, ये मैं मानने को तैयार ही नहीं। यानी इतना ज्ञान इन लोगों को नहीं होगा, ये मानने को मैं तैयार नहीं हूं। इतने ये अज्ञानी है, ये मानने को मैं तैयार नहीं हूं। ये इनका धंधा है Life after death का। फैक्ट क्या है? फैक्ट ये है कि हमारा मृत्यु यहां होने के बाद यहीं सब खत्म हो जाता है। ना हमारी आत्मा बाहर जाती है, ना वो स्वर्ग में जाती है, ना नरक में जाती है, ना डूम्सडे होता है, ना कयामत का दिन होता है, ना यमराज आते हैं, ना यमराज हिसाब करते हैं, ना चित्रगुप्त हमारा हिसाब लिख कर रखता है। ये सभी कल्पनाएं, बहुत अच्छी कल्पनाएं हैं। एक जमाने में ये कल्पनाएं हमने निर्माण की, उसकी मैं तारीफ करता हूं, क्योंकि इंसान अमर बनना चाहता है। मृत्यु का डर तो है, अगर मृत्यु हो गया, यहीं सब खत्म हो गया, तो फिर क्या बचा मेरे जीवन में। इसलिए एक अमरत्व की चाह और उसमें से इस ढंग की कल्पनाएं विकसित होना, ये एक प्रतिभाशाली दिमाग का काम है, उसकी तारीफ करनी चाहिए। एक जमाने में जब हमारा ज्ञान अधूरा था, उस जमाने में शायद हम इन चीजों को मान सकते थे। स्वर्ग होता है, नर्क होता है, पाताल होता है, वगैरह वगैरह कल्पनाएं सब मान सकते थे। आज के जमाने में डेफिनेटली हमारा ज्ञान इतना बढ़ चुका है कि ये कल्पनाओं के लिए कोई जगह नहीं है, ये हमारे ध्यान में आता है। तो सही सोच रखने वाला व्यक्ति क्या कहेगा कि भाई यही एक जिंदगी है, यही एक सच जिंदगी है, इसी जिंदगी में जिएंगे वो महत्व का है। तो बस इस जिंदगी में इंसान कर कर अच्छे ढंग से जियो, समाधान पाओ, समाधान से मरो, ये रहा सही जीवन। लेकिन Life after death का डर बताकर ये धंधेबाई लोग अपना धंधा सिधारते हैं, उसमें से पैसे भी कमाते हैं, डर के आधार पर लोगों को अपने कब्जे में भी रखते हैं, फिर उनका शोषण भी करते हैं। ये सब लोग बाबा लोग हैं, ये लोगों का शोषण करने वाले लोग हैं। चाहे उसमें पर्सनैलिटी की कोई बात कहे, अध्यात्म का नाम लेकर बात कहे, फिर भी ये धंधेबाइक लोग हैं। ये आपने समझ लेना चाहिए। ये सुनने को बुरा लगता है कि ये जीवन यही खत्म होने वाला है, इसके आगे कुछ नहीं है, लेकिन सच्चाई यही है।
मुझे लगता है इस सच्चाई को हमने आनंद से स्वीकारना चाहिए और इस जीवन में मैं जो जीऊँगा, एक इंसानियत पूर्वक अच्छा जीवन जीऊँगा, ये मानकर अपने जीवन में चलना चाहिए। अब इसमें से कुछ सवाल खड़े होते हैं कि फिर भी मॉरलिटी का क्या? इंसान को जो डर है Life after death का, डेथ आफ्टर लाइफ का, उस कारण तो इंसान अच्छा बर्ताव करता है। बात सही है क्या? सभी धार्मिक लोग अच्छा बर्ताव करते हैं क्या? ऐसा आपको लगता है तो धार्मिक स्थलों पर जाकर बैठिए, शांति से देखिए, फिर आपके ध्यान में आएगा कि धर्म के कारण कोई अच्छा बर्ताव वगैरह करता है, ये बात सच नहीं है। उसके बारे में मैं कई बार बोला हूँ, मैं खुद जेल में रहा हूँ। जेल में मेरे साथ में जो हजारों कैदी थे वो सभी के सभी धर्म को मानने वाले थे, भगवान को मानने वाले थे और भगवान को साक्षी मानकर वो अपने गुनाह करते थे। तब से मेरा भ्रम तो टूट गया। फिर आगे चलकर मैं तीर्थस्थलों पर जाकर बैठने लग गया और फिर रहा सहा भ्रम भी टूट गया। लोग अच्छे हैं, अच्छे लोग भगवान को मानते हैं, अच्छा बर्ताव करते हैं। बुरे लोग हैं, भगवान को मारते हैं, भगवान को साक्षी बनाकर बुरा काम करते हैं। लोग अच्छे होते हैं, बुरे होते हैं, भगवान का अपने ढंग से उपयोग करते हैं। अच्छे लोग भगवान का अच्छे काम के लिए उपयोग करेंगे, बुरे लोग बुरे काम के लिए भगवान का उपयोग करेंगे, अपना गिल्ट धोने के लिए उसका उपयोग करेंगे। और ये जो धंधा करने वाले लोग हैं, आपका मोक्ष सुकर करने वाले, स्वर्ग में जगह रिजर्व करने वाले, ये तो पूरे के पूरे ठग होते हैं। अब कई उदाहरण, एक छोटा सा उदाहरण बोलते बोलते मुझे याद आया, इसलिए मैं आपके सामने दूंगा। अब मैं आगरा देखने के लिए दिल्ली से बस से गया, टूरिस्ट बस थी। आगरा मैं जीवन में पहली बार देख रहा था तब। आगरा देखने के लिए उन्होंने एक घंटा दिया, पचास मिनट लाइन में गए, पाँच मिनट वापस बस तक आने के लिए लगने वाला था। मैं केवल पाँच मिनट देख पाया। मैं पहले भी उनसे झगड़ा था कि वहाँ लाइन होगी, बोले कुछ नहीं, बोले कभी-कभी आधे घंटे में भी लाइन ख़त्म हो जाती है, तो आधे घंटा है आपको लाइन में खड़ा रहना पड़ेगा, एक घंटे के ऊपर समय नहीं मिलेगा क्योंकि दिल्ली वापस जाना है। मैं केवल उस समय पाँच मिनट आगरा का ताजमहल देख पाया। उसके साथ में मथुरा जुड़ा था, मथुरा गए। फिर मथुरा को हमको जन्मस्थल बताने के लिए एक जगह ले गए और फिर हमको वहाँ कहा गया, मेरे बस में पचास एक लोग थे, हमको कहा गया कि आपकी स्वर्ग में जगह रिजर्व करने के लिए इतनी इतनी अगर आप दे ये दोगे, डोनेशन दोगे, तो आपके नाम की तख्ती यहाँ लगेगी और एक स्ला ये अपना टाइल्स उस नाम की लगी लगेगी। ऐसे कई लोगों के नाम से टाइल्स लगे थे। वहाँ पर ढाई घंटे बैठकर वो सौदेबाजी चलते रहे।
मेरे बस में जो पचास लोग थे उसमें से कम से कम पैंतालीस लोगों ने मिनिमम एक हज़ार से लेकर तो बीस हज़ार तक के पैसे दिए। कुछ लाख रुपए वहाँ के वहाँ डोनेशन इकट्ठा हुए। अब मैं पत्रकार, होशियारी से क्लीनर के कान में लग गया। क्लीनर जो था, एक गाइड था, एक क्लीनर था, एक ड्राइवर था। मैं जानता था कि ड्राइवर तो मेरे को जानकारी देने की गुंजाइश थोड़ी बहुत है, लेकिन गाइड तो बिल्कुल नहीं देगा क्योंकि सबसे बदमाश तो वही है। मैंने धीरे से क्लीनर के कान में लगा, क्या यार तुमको कितना पगार मिलता है? साहब बोले इतना मिलता है। बोले क्यों आप वहाँ बैठे नहीं? मैंने बोला हो गया, अब मैंने सुन लिया, अब मेरे पास पैसे भी नहीं, मैं कहाँ से दूंगा यार, गरीब आदमी इतना, तुम भी मेरे जैसे गरीब आदमी हो। ऐसा बोलकर उससे बातें निकलवाई। तब मुझे पता चला कि ये जो डोनेशन मिलता है उसमें से पचास प्रतिशत, फिफ्टी परसेंट बस को मिलता है, गाइड को पच्चीस प्रतिशत, पच्चीस प्रतिशत मालिक को, उसमें का कुछ हिस्सा ड्राइवर को मिलता है और उसमें से थोड़ा सा हिस्सा इस क्लीनर को मिलता है। ये स्वर्ग में जगह कायम रखने का धंधा, ऐसे बहुत धंधे हमारे देश में हैं। तो ये धंधे वाले लोग हैं, उस पर विश्वास मत रखिए, ग्लैडली एक्सेप्ट कीजिए कि हमारी ज़िंदगी यहीं ख़त्म होती है, इससे आगे कुछ नहीं है।